आगे बढ़ते इस वक्त की एक बड़ी खबर से रूबरू कराते हैं बाडमेर से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जीट पेपर गड़बडी मामले को लेकर नकल गिरो के रेड जोन में बाडमेर जुला वकील मनोल बिष्णोई के पास में पेपर आया था भजनलाल और अशोक ने अपनी पत्नियों के लिए यहाँ पर पेपर मंगबाया था रिष्टदारों को भी नकल में शामिल किया गया बाड मेर के कई आरोपी फिलहाल ये मामला प्रकाश में आने के बार भूमिगत हो गए है बंद कमरे में नेटवर्क बनाकर रात में दो घंते तक पेपर रटाया गया सुबे परिक्षा दिलाई गए पेपर रखने के बाहरी जिलों के कई अम्भ्यार्थी भी बाड मेर पहुचे साथ आपको ये भी बता दे है सोजी की टीम लगातार जिले में दविश दे रही है पूर में गिरफतार भजनाल और सोहनी को आठ परवरी तक जेल भेजा गया है तो बाड मेर से इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता रहे है रीट पेपर गड़बडी मामले को लेकर बाड मेर रेड जोन बनता हुआ दिखाई दे रहा है इसी खबर पर हमारे साथ बाचीत करने के लिए हमारे सयोगी अशोक हमारे साथ जुड़ गए अशोक कह सकते हैं कि पहले शुरुवात राजधानी जैपूर से हुई उसके बाद मिरासान के तमाम ऐसे जिले हैं जो यहां से लगातार रीट परिक्षा में धांदली को लेकर लोगों की गिरफतारिया हो रही है जी निची द्रूप से प्रिती जो रीट पैपर लीग परकरण है उसके चींटे राजधानी से शुरू होकर पर्थी में राजधान के बाड मेर जिले तक पहुंच चुके हैं और आइसोजी की टीम है पिछले प्रिक्षा आयोजीत नहीं हुई क्योंकि यहां पर सरकार ना भी इस जिले को दमेजन सील परिक्षाओं की दरश्वी से कर दिया है और अगर इस पेपर लीग प्रकरण की बात करें तो ऐसी जानकारी सामने आई है कि जो बाड मेर का वकील है जिसका नाम मनोज विष्णोई बताया जा रहा है उसके पास पेपर आया था उसने बजनलाल और एक अशोग जाने नाम करके एक अलग करती है उनको पेपर दिया उन्होंने अपनी पत्नियों के लिए परी खड़ी दे और उसके बाद उनी पेपरों को रिस्तेदारों को भी उस पेपर में नकल में सामिल कर वाया था ठीक है अशोग इस पूरी खबर पर आप अपनी नजर बनाए रखेगा